जो बच्चे कॉमर्स स्ट्रीम में होते हैं उनका जो पहला ड्रीम होता है वो होता है, होता है सीए का, चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स वो करना चाहते हैं। तो आपको जैसे पता ही है कि देखिए सीए की स्ट्रीम में अच्छी बात क्या है, इसका जो स्कोप है वो बहुत ज़्यादा है। आप फाइनेंस में जा सकते हैं, आप टैक्सेशन में जा सकते हैं, ठीक है, आप अकाउंटिंग में जा सकते हैं, आप इंश्योरेंस में जा सकते हैं, आप बैंकिंग में जा सकते हैं। स्कोप बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ऑडिटिंग का एक बहुत अच्छा स्कोप है इसमें, है कि नहीं। इसके अलावा भी बहुत अच्छे कोर्स हैं, हम करवाते हैं खुद, जैसे कि सी एस का कोर्स है, सी एम ए का कोर्स है, ठीक है, बहुत अच्छे कोर्सेज हैं वो। बट यूजुअली हमने देखा है कि यहाँ भी क्योंकि सी ए एक पुराना कोर्स है, लोग उसके बारे में थोड़ा जानते हैं, तो लोग क्या है कि ज़्यादा जो कोशिश करते हैं अपीयर होने की कि यहाँ पे हम सीए करेंगे, ठीक है। ये एज़ कंपेयर टू अगर देखा जाए बाकी की कोर्सेज़ के मुकाबले तो ऐसा नहीं है कि ये बहुत टफ कोर्स है। अगर आप पास परसेंटेज उठा के देखेंगे सी एस की सी ए के कंपेरेटिवली, तो सी एस की परसेंटेज जो कंपनी सेक्रेटरी कोर्स है की परसेंटेज क्या है कि as compare to C A course कम रहती है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो, ठीक है। तो इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं बेटा CA foundation course के बारे में, ठीक है। सीए करने के लिए तीन लेवल होते हैं, एक CA Foundation का लेवल होता है, नेक्स्ट लेवल होता है सीए इंटरमीडिएट का, उसके बाद होता है सीए फाइनल का। अगर आप ग्रेजुएट हो फिर आपको ये वीडियो आपके लिए इरेलीवेंट है, फिर आपको यहीं से एग्जिट कर देना चाहिए, ठीक है। अगर आप क्या है कि प्लस टू के बाद ये वीडियो, आप प्लस टू के बाद अगर क्या है कि अगर सीए करना चाहते हैं फिर आपके लिए क्या है ये वीडियो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो क्या है कि आप लाइक कर दीजिए और इसको क्या, हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसे जो वीडियोज़ हैं, ठीक है, हम रूटीन बेसिस पर डालते हैं जो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे कि CA Foundation करने के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या है, ठीक है। इसके अलावा क्या क्या इसका सिलेबस है, क्या सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, और पासिंग परसेंटेज क्या है, कब आप फॉर्म सबमिट कर सकते हो, किस प्रकार से आपने प्रेपरेशन करनी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम है जगदीप अरोड़ा, बाय क्वालिफिकेशन मैं B com C A C S C M A, ठीक है, C A C S C M A तीनों मेरी क्वालिफिकेशन हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम ये सारी बातें करेंगे CA Foundation Course के बारे में। तो सबसे पहले आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो क्या है, ठीक है। प्लस टू आपने अपीयर हो चुके हो कम से कम, अभी क्लियर नहीं भी किया चलेगा। आप जब अप्लाई करना चाहते हैं CA Foundation के लिए तो आप कम से कम क्या है कि जो प्लस टू में अपीयर हो चुके हो, ठीक है। तो जब आपने एग्ज़ाम में अपीयर होना है, जब आपने CA Foundation के लिए अप्लाई करना है तो आप प्लस टू में अपीयर हो चुके हैं, तो आप क्या है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। पर जब आपने अपीयर होना है सीए एग्ज़ाम में, CA Foundation एग्ज़ाम में, तब तक क्या है कि आपकी प्लस टू क्लियर हो चुकी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपकी कंपार्टमेंट है और आप क्या है कि आप अपीयर होना चाहते हैं CA Foundation में, ऐसा नहीं चलेगा। तो प्लस टू क्लियरेंस आपके लिए कंपलसरी है to appear in the CA foundation exam. But if you just want to apply yet, तो आप क्या है कि just on the basis of appearance in the plus two exam you may apply for the CA foundation. तो मैं आपको बता दूं, जैसे मैंने बताया कि स्पेसिफिक जो वीडियो है ये नवंबर 2020 के बच्चों के लिए है, और जो मई 2021 में अपीयर होना चाहते हैं उन बच्चों के लिए भी ये वीडियो है, ठीक है। अब क्या है कि नवंबर 2020 में जो बच्चे अपीयर होना चाहते हैं उनके पहले जो CA Foundation में अपीयर होने की जो लास्ट डेट थी वो थी बेटा 30 जून। अब वो बढ़ा के कर दी गई है 31 अगस्त, यानी अगर आपने अभी तक फॉर्म सबमिट नहीं किए तो आप 31 अगस्त तक क्या है कि फॉर्म अपना सबमिट कर सकते हैं, ठीक है, और आप नवंबर में अपीयर हो सकते हैं। उसके बाद आपको एक एग्जामिनेशन फॉर्म भी सबमिट करना होता है, ठीक है। और अगर आप मई 2021 में अपीयर होना चाहते हैं तो क्या है कि आप जो लास्ट डेट जो है फॉर्म सबमिट करने की वो है 31 दिसंबर 2020। तो 31 दिसंबर 2020 तक क्या है कि आप अपना CA Foundation का फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, ठीक है बेटा। तो ये बात हुई आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। और जो last date for submission of registration form है वो क्या है, तो नेक्स्ट बात करेंगे हम इसका जो सिलेबस है। अब बेटा सिलेबस में हम बात करें तो उसके चार सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। इसमें चार सब्जेक्ट्स हैं और चारों ही सब्जेक्ट्स काफ़ी बढ़िया हैं। ऐसा नहीं है कि, कि, कि आलतू फालतू सब्जेक्ट रखा हुआ है जिसको आपको पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा। चारों बढ़िया सब्जेक्ट हैं, आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा। तो जो पहला पेपर है वो है बेटा principles and practice of accounting. ये जो पेपर है ये हंड्रेड मार्क्स का है, ठीक है। और जो पेपर टू है यह है business laws and business correspondence and reporting, ठीक है। इसमें दो पार्ट है, जैसे section A section B. Section A में क्या आ गया आपका बिजनेस लॉज आ गया, और सेक्शन बी में क्या आ गया बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंस एंड रिपोर्टिंग, ठीक है जी। अब जो बिजनेस लॉज है ये सिक्सटी मार्क्स का है और जो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंस एंड रिपोर्टिंग है ये आपका फोर्टी मार्क्स का है। तो पेपर थ्री है बेटा ये है business mathematics and logical reasoning and statistics. Actual में क्या है कि अगर देखा जाए इसको देखने में लग रहा है कि ये दो पार्ट हैं, पार्ट वन पार्ट टू है business mathematics and logical reasoning and statistics part two है, ठीक है। बट एक्चुअल में ये पार्ट तीन है, part A part B part C. जो पहला पार्ट है वो है मैथ का, वो है फोर्टी मार्क्स का, और जो पार्ट बी है वो है लॉजिकल रीजनिंग का, ठीक है, वो आपका है ट्वेंटी मार्क्स का। जो पार्ट सी है वो है स्टेटिस्टिक्स का, वो है फोर्टी मार्क्स का, ठीक है। तो कुल मिला के कितने हो गई हंड्रेड मार्क्स। तो थर्ड जो है बेटा वो है फोर्थ, सॉरी जो पेपर फोर है वो किसका है, business economics and business and commercial knowledge. अब उसका जो पार्ट वन है वो है बिजनेस इकोनॉमिक्स का, और जो पार्ट टू है वो बिजनेस एंड कमर्शियल नॉलेज का। अब बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है वो सिक्सटी मार्क्स का है, और जो पार्ट टू है इसका बिजनेस एंड कमर्शियल नॉलेज ये है फोर्टी मार्क्स का, ठीक है। तो ये आपके क्या हुए, आपके चार सब्जेक्ट्स, ठीक है। अब सब्जेक्ट में भी पार्ट बने हुए हैं, ठीक है, मैथ का, लॉजिकल रीजनिंग का, स्टेटिस्टिक्स का, ठीक है। तो यानी कि अगर देखा जाए तो ये चार सब्जेक्ट नहीं रह जाते, सब्जेक्ट चार से ज़्यादा हो जाते हैं अगर देखा जाए तो। अब मैं बता दूं कि हर एक सब्जेक्ट कितने मार्क्स का, ये हंड्रेड मार्क्स का, सौ नंबर का क्या है हर एक पेपर होगा। और पास होने के लिए कम से कम हर पेपर में आपको कितने मार्क्स चाहिए, चालीस नंबर, ठीक है। पास होने के लिए कम से कम कितने मार्क्स चाहिए आपको, फोर्टी मार्क्स चाहिए हर पेपर में, ठीक है। और जो उसका एग्रीगेट जो चाहिए, एग्रीगेट जो पा, पास परसेंटेज है वो है फिफ्टी परसेंट। अब मान लीजिए कि आपने एक पेपर में चालीस नंबर लिए, दूसरे में चालीस, तीसरे में भी चालीस, ठीक है, तो आपको अगले पेपर में चाहिए आपको अस्सी नंबर, चालीस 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 प्लस अस्सी, आपके कितने हो गए दो सौ, चार सौ में से दो सौ यानी कि आपके पचास परसेंट हो गए। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आपके किसी पेपर में थर्टी नाइन मार्क्स आ गए अगर आप किसी पेपर में 39 मार्क्स लेते हैं तो आप क्या हैं, फेल हैं, पहली बात। और एक चीज़ और आपने ध्यान रखनी है कि आपके जो अगर किसी पेपर में 60 मार्क्स आ जाते हैं, 60 या 60 से ज़्यादा, और किसी एक पेपर में क्या है कि 39 मार्क्स आ गए या 40 से नीचे आ गए, तो फेल तो आप हैं ही हैं। बट क्या है कि इसमें क्या होता है बेटा कि अगर जिस पेपर में आपके 60 या 60 से ज़्यादा मार्क्स आए हैं तो उसमें आपके एग्जम्पशन मानी जाती है, नेक्स्ट टाइम आपको पेपर देने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। उसमें एक ये ध्यान रखना है। और एक मैं ये बता दूं कि जो ca foundation की जो वैलिडिटी होती है, अगर मान लीजिए एक बच्चा एक बार फेल हो जाता है, ये नहीं कि उसको सारे जो पैसे दोबारा भरने होते हैं। ca foundation की जो वैलिडिटी होती है वो कितनी होती है, तीन साल की, ठीक है। अगर तीन साल में आप क्लियर नहीं करते तो आपको दोबारा फीस भरनी होती है, बट ऐसा होता नहीं है, ठीक है। ca foundation का लेवल इतना टफ नहीं है, ये ज़्यादा से ज़्यादा पहली, मेरे हिसाब से तो पहली बार में हो जाती है अगर आप क्या सीरियस हैं। अगर आप सीरियस ही नहीं है तो फिर बात ही ख़त्म, आपको ये वीडियो यहीं पे छोड़ देनी चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट हम बेटा बात करते हैं फ़ीस की, ca foundation की जो फीस है वो कितनी होती है, ठीक है। और ca foundation की जो फीस है उसको मैं डिटेल में बताता हूँ, ठीक है। और डिटेल में अगर बात करूँ तो इसकी जो प्रोस्पेक्टस की फ़ीस है वो दो सौ है, ठीक है। तो फाउंडेशन की जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो नाइन थाउजेंड है। और सब्सक्रिप्शन फॉर स्टूडेंट जर्नल है फॉर वन ईयर है, ऑप्शनल है, ये लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सब्सक्रिप्शन फॉर मेंबर्स जर्नल है फॉर वन ईयर है, ये भी आपको लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑनलाइन मिल जाती है ये, ठीक है, डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। टोटल फीस जो है वो नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड है। अगर इसमें से आप अगर ये नहीं चाहते तो फिर कितनी रहेगी, छः सौ बारह हो जाएगा, ठीक है। रह कितना गया, नौ हज़ार दो सौ। तो अराउंड आप कह सकते हैं कि नौ हज़ार, अराउंड आप कह सकते हैं कि नौ हज़ार के करीब आपकी ये फीस है, ठीक है। तो मैंने जैसे आपको बताया, मैं फिर रिपीट कर दूं कि नवंबर दो हज़ार बीस में अपीयर होने की जो अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो इकतीस अगस्त है, और मई दो हज़ार इक्कीस में जो अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो क्या है बेटा, इकतीस दिसंबर, ठीक है। और सब्जेक्ट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया, उसमें मैंने बताया कम से कम हर पेपर में आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स चाहिए, चालीस नंबर चाहिए हर पेपर में पास होने के लिए। जो एग्रीगेट चाहिए वो आपको चाहिए फिफ्टी परसेंट, ठीक है। उसके अलावा मैंने बताया कि यहाँ भी इसकी जो वैलिडिटी है वो तीन साल की है, तीन साल के अंदर आपको उसमें अपीयर होकर क्लियर करना होगा, ठीक है। और ये भी ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है कि आपने रजिस्ट्रेशन कर दी है तो काम ख़त्म, ऐसा नहीं है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद क्या होता है कि आपको एग्जामिनेशन फ़ीस भी सबमिट करनी होती है, अराउंड वो पंद्रह सौ रुपये के करीब होती है। तो एग्जामिनेशन फॉर्म भी आपको बाद में सबमिट करना पड़ेगा एग्जाम से पहले, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही है बेटा। मैं एक और चीज़ मैं आपको बता दूं जो मैंने आपको नहीं बताई, वो ये है कि आपकी इस प्रिपरेशन कैसे करनी है, ठीक है। देखिए प्रिपरेशन करने के दो ही तरीके हैं, एक क्या है कि आप सेल्फ स्टडी करिए या आप कोचिंग लीजिए। अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, कर सकते हैं, तो ये वेल एंड गुड है, तो बेस्ट चीज़ जो होती है हमेशा वो सेल्फ स्टडी होती है। बट अगर आप कोचिंग क्लासेस लेना चाहते हैं, अगर आपको गाइडेंस की ज़रूरत है, कोचिंग की ज़रूरत है, अगर आप चाहते हैं कि अपनी इवैल्यूएशन करने के लिए आपके पास टेस्ट सीरीज हो, ठीक है, मॉक टेस्ट हो आपके, तो हमारे पास क्या है कि ये सारी जो अवेल फैसिलिटी ये अवेलेबल है। तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं अगर आप ca foundation की क्लासेस लेना चाहते हैं। देखिए अगर आपकी कोई ca foundation के रिगार्डिंग क्वेरी है तो प्लीज़ आप व्हाट्सएप मत कीजिए, तो आप जैसे अपना कमेंट बॉक्स में आप क्या है कि अपनी बात रखिए, आपको कमेंट बॉक्स का जवाब मिल जाएगा, उस कमेंट जो आपका क्वेश्चन होगा उसका रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप CA Foundation Course के बारे में जानना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, हमसे बाई करना चाहते हैं, तो ही क्या है नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए, नहीं तो कन्फ्यूज़न हो जाती है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो में इतना ही है। Thank you.